मेहुल चौकसी पर मोदी सरकार को बड़ा जटका लगा है। या अपमानजरक व्यभार या सजा की अशंका भी जताई थी। चौकसी ने एंटिग्वा और बामुडा की कोट से अपने दावे की जांच की मांग भी की। जिसमें ये कहा गया था कि 23 मई 2021 को एंटिग्वा और बामुडा से उसका अपहरन किया गया था। ऐसे में वो उन परिस्तितियों की त्वरित और गहन जांच का हकदार है। मेहुल के इन दावों के बाद कोट ने अपने फैसले में कहा कि मेहुल चौकसी को अब बिना अदालती आदेश के एंटिग्वा और बामुडा की सीमा से बाहर नहीं ले जाया जा सकता। कोट ने ये भी कहा कि डोमिनिका की पुलिस इसकी जांच करे कि क्या मेहुल चौकसी को उसकी इच्छा के खिलाव जबरन डोमिनिका से बाहर ले जाया गया था। वहीं कोट का ये फैसला किसी बड़े जटके से कम नहीं है क्योंकि अब मेहुल चौकसी का भारत आना कन्फर्म नहीं माना जा रहा। अचित अपरादियों और आर्थिक अपरादियों की पहचान और वापसी के लिए विदेशी कानून प्रवर्तन इजन्सियों के साथ संपर्क कर विवस्तत कदम उठा रही है।